is 4 bromofenol तो इस पॉसिबल कि अम फिनॉल से फ्ल ब्रॉमो हिना वनाहिए ऐसे नख़ विपनाल से ब्रॉमो फिनॉल बनाना है प्रॉमो फिनॉल बनाना है ऐस प्लस्ति पॉसिबल येस और नॉ कोई जोब दिना चाहिए जिस नहीं याद किया हो फिर अलकॉल किया प्यूज बताओ अगर तुम माइक पे बोलना जाओ अशनूर गीतिका कहां पर है तिक मांशू अंशिका विवेक सत्विंदर रिपीट कर नेकोशिशन यह है फिनॉल से फोर ब्रॉम फिनॉल बनाना है कैसे बना सकते हैं बिना कॉप्य में पीछे देखें अब तो पूरी परफेक्ट होनी चाहिए इस टाइम तर अब बना सकते हैं यह सब्सक्राइब पीछे वाला बूल जाते हैं ऐसे चलता है हाँ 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 कर दूब है ताहाँ कर दे ग्याँ ही जाते है अट कर दोछ दी आसने ग्राण। अब बन सकता है कैसे बन सकता है तुम यही काम कर सकते हो फिनॉल में एक जगा पर चाहो तो जा सकते हैं पर इसमें हमें यूज करना पता है कुछ याद आया CS2 की प्रेजन्स में वह एक ही जगा लगता है और तो यह पैरा पे पैरा विंग मेंज है तो एक छोटा सा चेंज प्रोड़क को बदल देता है चोटा सा चेंज क्यों बदल देता है अगर कोई कोशन पूछ ले वाइ मोनो ब्रोमिनेशन अकर्स इन प्रेजन सब्सक्तों वाई मोनोग्रोमिनेशन अकर्स इन सीए स्ट्ट्र के बाधा रहे एं कि अ कि जगवा आता है इस और प्रेज को पता gr2 इसंag क्या है इस लो प्लारिटी करेट करेगा या नहीं करेगा तो जो ब्रूमीन का बॉंड प्लारिटी की वजह से तूपता था जैसे अमीन में होता है जैसे फिनोल में होता है ये एक के पास इला जाता था और ये बियार प्लस बन जाते थे तो अब अगर कोई मैं काबन डायसलफार डाल दू तो ये काम कम हो जाएगा polarity कम हो जाएगी, इलेक्टोफाइल कम हो जाएगे तो एक पे एक ही तो अटाक करेगा ना जब वो ब्रोमीन खुदी कम है अटाक करने वाले बियार प्लस कम है तो एक बियार ही तो अटाक करेगा एक पे that means in short phenol excess में हो गया है तो ब्रोमीन एक ही लगेगा एक पे अगर हमने CS2 डाला नहीं तो बियार टू बियार प्लस बहुत सारे बना देगा और वो बहुत सारे बियार 246 पे लग जाएगे बियार रिड्यूस थी वह बियार को generate किया जाता था कैसे generate किया जाता था या तो AL CL3 से वो तो होता था CL के case में मैं तो बार